क्या आपने कभी सोचा है कि कहीं आपका phone track तो नहीं हो रहा है? आपका जो फ़ोन का लोकेशन होता है, आप जहाँ भी जाते हैं वो लोकेशन किसी पर्सन के साथ शेयर तो नहीं हो रहा है? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन का लोकेशन, आपका लोकेशन अगर किसी पर्सन के साथ शेयर हो रहा है, आपका फ़ोन अगर किसी पर्सन ने track कर रखा है, अगर कोई पर्सन आपके फ़ोन को किसी एप्लीकेशन या फिर किसी भी थ्रू से अगर वो track कर रहा है तो फिर वो आप कैसे देख सकते हैं, कैसे आप उससे छुटकारा पा सकते हैं, कैसे आप उसे Deactivate कर सकते हैं। तो जानने के लिए आज की इस वीडियो को इन तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के टाइम में एप्लीकेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप हो गया है, बहुत ही ज़्यादा ट्रैकर एप्लीकेशन, बहुत ज़्यादा ट्रैकर वेबसाइट्स, सॉफ्टवेयर्स एंड और भी बहुत तरीके हैं हो गए हैं जिनसे कोई भी पर्सन किसी भी मोबाइल, किसी भी पर्सन के मोबाइल फ़ोन को track कर सकता है। एंड जब वो पर्सन उस मोबाइल फ़ोन को track कर लेगा तो वो पर्सन जहां भी जाएगा उसका लोकेशन उस पर्सन के पास पहुंच जाएगा, वो पर्सन उस पर्सन के लोकेशन को देख सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको साफ-साफ ये बात बता दूं कि किसी भी पर्सन के मोबाइल को छुए बिना ये पॉसिबल नहीं है। जब आप, जब तक आप उस पर्सन के फ़ोन को अपने पास नहीं लेंगे, उस फ़ोन में किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं करेंगे या फिर किसी भी वेबसाइट के थ्रू उसमें कुछ नहीं करेंगे, छेड़छाड़ नहीं करेंगे, तब तक ये पॉसिबल नहीं है। तब तक उस पर्सन के फ़ोन के लोकेशन को track कोई भी नहीं कर सकता। बिना उस फ़ोन के छुए या फिर किसी भी लिंक पे टैप किए बिना कोई भी पर्सन किसी भी पर्सन के फ़ोन को track नहीं कर सकता। तो इसीलिए हमें ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि कहीं हमारा phone track तो नहीं हो रहा है, पर्सन हमारे फ़ोन के लोकेशन को अपने साथ शेयर तो नहीं कर रहा है। तो उसके लिए सिंपल सा तरीका है, आपको ना तो किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत है और ना ही किसी वेबसाइट पे जाने की ज़रूरत है। आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग से ही जा कर के चेक कर सकते हो। तो चलिए जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए चले जाना है आपके मोबाइल फ़ोन में या फिर आपके डिवाइस के सेटिंग में। डिवाइस के सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से आप अगर आपके फ़ोन में सर्च बार का ऑप्शन मिलता है तो यहाँ से आप डायरेक्ट एडमिन सर्च कर सकते हैं। एडमिन यानी कि ग्रांटर, जिसे आप अपने फ़ोन के परमिशन को ग्रांट करते हैं, उसे अलाउ करते हैं एज अ एडमिन, यानी कि वो आपके फ़ोन में कोई भी छेड़छाड़ कर सकता है, ये चीज़ यहाँ पे हम उसे अलाउ करते हैं। तो यहाँ से आपका डिवाइस एडमिन ऐप्स करके ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उसको आप ओपन कर लेंगे। इसको ओपन करने के बाद यहाँ से अगर वो जो भी ट्रैकर एप्लीकेशन होगा, जो भी वो एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर होगा जिसे आपने एडमिन बना दिया है या फिर जिस पर्सन ने आपके फ़ोन को लेकर के एडमिन बना दिया है, अगर हाई अगर आपके फ़ोन को track कर रहा है तो वो यहाँ से शो कर देगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से आपको उस जो यहाँ से आपका ऑप्शन देखने देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ से अ, मैंने एडमिन बना रखा है फाइंड माई डिवाइस को, स्क्रीन लॉक सर्विस को, तो ये दोनों लीगल है, ये मेरे मोबाइल के ही है। फाइंड माई डिवाइस के बारे में आई थिंक कि आप जानते ही होंगे। वो एक अगर वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है अगर आपका फ़ोन कहीं भी गुम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है तो, तो आप फाइंड माई डिवाइस में ज़रूर एक्टिवेट कर लेंगे, आप फाइंड माई डिवाइस में साइन इन ज़रूर कर लेंगे।
तो यहाँ से आपको सिंपली क्या करना है, उस पर टैप कर लेना है एंड टैप करने के बाद यहाँ से आपको Deactivate का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ से आपको Deactivate पे क्लिक कर देना है। Deactivate पे क्लिक करते ही आपका जो है ये एडमिन से ये Deactivate हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। उसके बाद आपका फ़ोन बिल्कुल सेफ हो जाएगा उस एप्लीकेशन, उस सॉफ्टवेयर से। तो इसी तरीके से आप अपने फ़ोन के, अपने डिवाइस के सेटिंग से जा कर के चेक कर सकते हैं कि आपका एडमिन कौन सा है, किस सॉफ्टवेयर को आपने एडमिन बना रखा है, किस एप्लीकेशन को आपने एडमिन बना रखा है। तो वहाँ पे अगर लगता है कि आपने उसे नहीं बनाया एडमिन, वो अगर कोई अनदर एप्लीकेशन या फिर अनदर सॉफ्टवेयर लगता है तो फिर आप उसे जल्दी से Deactivate कर देंगे। एंड अगर आप किसी भी पर्सन को अपना फ़ोन देते हैं, कोई भी पर्सन आपका फ़ोन लेता है, तो फिर आप एक बार ज़रूर चेक कर ले कि आपके फ़ोन के एडमिन में कौन-कौन सा सॉफ्टवेयर शो कर रहा है, कौन-कौन सा एप्लीकेशन शो कर रहा है। अगर बिल्कुल भी आपको लगता है कि वो एप्लीकेशन सही नहीं है या फिर वो सॉफ्टवेयर सही नहीं है, तो फिर आप जल्दी से उसे Deactivate कर दीजिएगा, जिससे कि आप सेफ हो जाए, लोकेशन किसी भी पर्सन के साथ शेयर ना हो, आपका phone track ना हो। तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो के साथ।